हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपसे जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूँ उस टॉपिक का नाम है Coulomb's Law. अब सबसे पहले हम हर बार जब भी Coulomb's Law की डेफिनेशन पढ़ते हैं तो उसमें यही होता है, the force is when the force is directly proportional to the product of two charges and inversely proportional to the square of the distance, then it is called a Coulomb's law. तो हमें आसानी से ये याद हो जाती है, लेकिन हमारे अंदर सबसे ज़्यादा हमें ये परेशानी इस बात की होती है कि आखिर हम इस लॉ को यूज़ क्यों कर रहे हैं। अब सबसे पहली बात तो हम यूज़ के बारे में मालूमात कर लेते हैं कि इसकी एप्लीकेशन क्या है। अगर मान लीजिए कोई दो चार्जेस हैं, जैसे मैंने यहाँ पर एक एग्जांपल सेट करके दिया है आपको, दो चार्जेस हैं Q1 and Q2, और चार्जेस के साथ हमेशा क्या रहता है, एक या तो फिर वो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं या फिर वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं। अगर ये चार्जेस पॉजिटिवली चार्ज हुए तो ये चार्जेस क्या करेंगे, एक दूसरे से रिपल लगाएंगे, एक दूसरे से भागेंगे, और यहाँ पर उस दौरान कौन सा फोर्स लगेगा, रिपल्सिव फोर्स लगेगा। इन दोनों चार्जेस को मैंने एक डिस्टेंस मेंटेन करके रखा हुआ है और इनको इस डिस्टेंस पे मैंने फिक्स कर दिया है। तो उस दौरान क्या होगा कि ये चार्जेस क्या होंगे, एक दूसरे से जब रिपल करेंगे तो ये डिस्टेंस क्या होगा, हल्का सा बढ़ने लगेगा, है ना। तो ये जो फोर्सेस हम जो डिटरमाइन करते हैं दो चार्जेस को एक दूसरे के बीच से रिपल्सिव फोर्स जो लग रही है वो फोर्स हम डिटरमाइन करने के लिए कुछ किस लॉ का इस्तेमाल करते हैं, उस लॉ को हम कहते हैं Coulomb's Law. इसी तरह से अगर इन दोनों चार्जेस में एक प्लस चार्ज होता और एक नेगेटिव चार्ज होता तो क्या होता, तो उस दौरान क्या होता कि दोनों के दोनों चार्जेस एक दूसरे से अट्रैक्ट होते। तो इस दौरान जब ये अट्रैक्ट होते तो यहाँ पर जो फोर्स लगता उस फोर्स को हम कहते हैं अट्रैक्टिव फोर्स। तो उस अट्रैक्टिव फोर्स के दौरान क्या होता, दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या हो जाता, कम होने की कोशिश होती। तो इस अट्रैक्टिव फोर्स को डिटरमाइन करने के लिए अगेन जिस लॉ का हम यूटिलाइज करते हैं उसे हम कहते हैं Coulomb's Law. ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या है। आप यहाँ पर सबसे पहले एक वर्ड देखेंगे, the electrostatic force. दोस्तों मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देना चाहूँगा। आपने कई बार देखा होगा कि आप क्या करते हैं, गर्मियों के टाइम पे नायलॉन की बेडशीट के ऊपर जाके जैसे ही बैठते हैं या लेटते हैं या फिर उसके ऊपर हाथ फेरते हैं या फिर फ्रिक्शन क्रिएट करते हैं, तो उस दौरान क्या होता है, एक आपको झटका लगता है। इसी तरह से आप समर टाइम में अगर आप बाहर से आते हैं और घर के दरवाजे के नॉब को टच करते हैं तो क्या होता है, आपको झटका लगता है। आपने बचपन में अपने फ्रेंड के साथ क्या कहा हो, कुछ एक गेम खेला होगा जिसमें आप चेयर पे बैठ जाते थे और दूसरा दोस्त क्या करता था, आपके चेयर के ऊपर टॉवल से या किसी कपड़े से या फिर कैट फर से या फिर किसी सिल्क क्लोथ से, अगर वो सिल्क क्लोथ से अगर स्पेशली अगर वो हिट कर रहा है, आपको स्ट्राइक कर रहा है, then उसके बाद अगर आप उसको टच करते थे तो क्या होता था, आपको एक झटका लगता था, मीन्स आपको एक स्पार्क लगता था। इसी तरह से अगर आप वही प्रोसेस कर रहे हैं, कोई आपका फ्रेंड अगर चेयर पे बैठा हुआ है और आप उसे क्लोथ से स्ट्राइक कर रहे हैं, तो इंस्टेड ऑफ it touching आप क्या कीजिए, आप एक फ्लैश लैम्प लेकर आइए और फ्लैश लैम्प के बाद उस जो शख्स उस चेयर के ऊपर बैठा हुआ है उससे आप कीजिए कहिए क्या है वो इस फ्लैश लैम्प को टच करे। जैसे ही वो शख्स इस उस फ्लैश लैम्प को टच करता है तो उस फ्लैश लैम्प में क्या हो जाता है, एक लाइट दौड़ती हुई दिखाई देगी आपको डार्क रूम में। याद रखिए दोस्तों, ये प्रोसेस जब भी करें तो डार्क रूम में करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे चार्ज का मतलब क्या रहता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक का मतलब क्या रहता है। इलेक्ट्रो मीन्स होता है एक चार्ज और स्टैटिक मीन्स होता है रेस्ट। अगर कोई चार्ज रेस्ट में है तो बेड शीट क्या है आपकी, चार्ज रेस्ट में है, वो पॉजिटिव में भी हो सकती है, नेगेटिव में भी हो सकती है। आप क्या हुआ है वहाँ पर, जैसे ही आप भी रेस्ट में थे बट आपने क्या किया, जैसे ही आपका हैंड क्या आएगा मोशन से होते हुए रेस्ट में आएगा और बेड शीट के ऊपर रेस्ट में जैसे ही ये बेड शीट है आपकी नायलॉन की समर टाइम में, और आपने क्या किया यहाँ पर जैसे ही आप इसको अपना हैंड इससे टच करते हैं तो आपको क्या मिलता है, एक स्पार्क मिलता है। तो दोनों ही चार्जेस क्या थे, रेस्ट में थे, बट दोनों ही चार्जेस का अब हमें ये ध्यान नहीं रहे, ये नहीं, ये पता नहीं होता कि दोनों ही चार्जेस कौन सा चार्ज पॉजिटिव में है और कौन सा चार्ज नेगेटिव में है। बट अगर दोनों ही चार्जेस रेस्ट में हैं और अगर दोनों ही चार्जेस पॉजिटिव या सेम, सेम, अ, पॉजिटिव में हैं तो दोनों के दोनों चार्जेस क्या होंगे, एक दूसरे को रिपल करेंगे। अदरवाइज अगर दोनों चार्जेस डिफरेंट में हैं, डिफरेंट हैं उनका, तो दोनों चार्जेस क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपल करेंगे। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। अब यहाँ पर हम जिस Coulomb's Law का, जैसे मैंने आपको बताया Coulomb's Law हम किस कंडीशन में इस्तेमाल करते हैं, Coulomb's Law हम इस कंडीशन में इस्तेमाल करते हैं जब हम किन्हीं भी दो चार्जेस के बीच के दौरान रिपल्सिव फोर्स का रिपल्सिव फोर्स डिटरमाइन करना होता है या फिर हमें कोई अट्रैक्टिव फोर्स दोनों चार्जेस के बीच में डिटरमाइन करना होते हैं। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने जिस फोर्स के बारे में आपको बताया था कि force is directly proportional to the two product of two charges and inversely proportional to the square of the distance. अगर आप जैसे ही यहाँ से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का सिंबल हटाते हैं तो यहाँ पर एक के की वैल्यू आ जाती है जिसे हम कूलम्स कांस्टेंट कहते हैं। कूलम्स कांस्टेंट को मोस्टली अगर हम जब भी किन्हीं दो फोर्सेस के, किन्हीं दो चार्जेस के बीच में फोर्सेस डिटरमाइन कर रहे होते हैं तो हम वो वैक्यूम चैम्बर में लेते हैं। उस वैक्यूम चैम्बर के अंदर अगर आपको कूलम्स के की कांस्टेंट की वैल्यू डिटरमाइन करनी है तो उस दौरान आपका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, K is equal to one upon four pi epsilon naught, ये आपका फॉर्मूला हो जाएगा। एप्सिलॉन not का मीनिंग क्या हो जाता है, एप्सिलॉन का नॉट का मीनिंग ये रहता है permittivity of space. Permittivity of space का मीनिंग क्या रहता है, अगर कोई भी कंडक्टर जो कि किसी चार्ज को परमिट कर रहा है फ्लो करने के लिए, कितना चार्ज वो परमिट कर रहा है, मींस कोई भी कंडक्टर है आपका वो कितना परमिट कर रहा है चार्ज को फ्लो होने के लिए, उसे हम कहते हैं परमिटिविटी ऑफ स्पेस। अब यहाँ पे परमिटिविटी ऑफ स्पेस की अगर आप वैल्यू देखेंगे तो यहाँ पर मैंने लिखा है eight point eight five four two into ten to the power minus twelve coulombs square per newton per metre square, newton metre square. And then again इस चीज़ को हम कैसे लिख सकते हैं, nine into ten to the power minus twelve coulombs square per newton metre square. Similarly हम इसी चीज़ को अगर इन, प-, परमिटिविटी ऑफ स्पेस की वैल्यू होती है आपकी, परमिटिविटी ऑफ स्पेस की वैल्यू आप कितनी लिख सकते हैं, nine into ten to the power minus twelve, ये आपकी परमिटिविटी ऑफ स्पेस की वैल्यू होती है। अगर आप इसी परमिटिविटी ऑफ स्पेस की वैल्यू अगर आप यहाँ पर इस फार्मूले में पुट कर देते हैं तो उस दौरान आपकी कूलम्स कांस्टेंट की वैल्यू हो जाएगी eight point nine eight eight into ten to the power nine newton metre square per coulomb square. इसको आप क्या लिख सकते हैं, डायरेक्टली लिख सकते हैं कि nine into ten to the power nine newton metre square per coulombs square. दोस्तों यूनिट ध्यान रखिएगा कि कूलम कांस्टेंट की यूनिट रहती है newton metre square per coulomb square. आइए दोस्तों अब इससे कुछ रिलेटेड क्वेश्चंस हम Numericals करके देखते हैं। अब यहाँ पर अगर आप एक क्वेश्चन पढ़ेंगे, the distance between the two particles having a charge three micro coulomb and one milli coulomb is three metre. Means यहाँ पर एक चार्ज है, एक पॉजिटिव चार्ज है जिसका वैल्यू कितनी है, थ्री माइक्रो कूलम है, और एक दूसरा है जिसका एक वन मिली कूलम है, ये भी पॉजिटिवली चार्ज है। अब दोनों के दोनों फोर्सेस क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपल करेंगे, एक दूसरे को रिपल करेंगे, और इन दोनों चार्जेस के बीच का डिस्टेंस कितना दिया हुआ है, वो आपको दिया हुआ है थ्री मीटर दिया हुआ है। और आपसे क्या डिटरमाइन करने के लिए दे रहा है, फाइंड इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स डिटरमाइन करना है। तो दोस्तों आपको याद होगा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक में सबसे पहले तो चार्ज हम देख लेते हैं। तो चार्ज का चार्ज कितना दिया हुआ है, थ्री माइक्रो कूलम्स। माइक्रो का मीनिंग क्या रहता है, ten to the power minus six. Similarly दूसरा चार्ज अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर Q two equal to one milli coulomb है, तो मिली क्या होता है, ten to the power minus three होता है। ये दोस्तों ten to the power minus three याद रखिएगा, मिली में कितने रहते हैं, ten to the power minus three रहते हैं। अगेन क्या रहता है कि हमारा कूल, हमारा क्या रहता है कि Coulomb's Law का फॉर्मूला क्या होता है, force is equal to K into mod of Q one into Q two upon R square. अब यहाँ पर के की वैल्यू क्या है, कूलम्स कांस्टेंट है, तो कूलम्स कांस्टेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, nine into ten to the power nine. सारी वैल्यूज़ आप पुट कर दीजिए तो यहाँ पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के जो फोर्स आ रही है, मीन्स दोनों चार्जेस के बीच में जो थ्री माइक्रो कूलम और वन मिली कूलम के बीच में जो फोर्स लग रहा है, रिपल्सिव फोर्स लग रहा है, वो कितना लग रहा है दोस्तों, वो लग रहा है आपका थ्री न्यूटन लग रहा है। Now moving on to the next question. अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपसे कह रहा हूँ, find the net force, find the net force on three coulomb charge placed in the figure. So actually में यहाँ पर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पर एक फिगर दे रखा है और आपसे ये कह रहा है तीन कूलम यहाँ पे तीन चार्जेस लगे हैं। एक चार्ज जो है ऊपर वो है फाइव चार्ज, दूसरा चार्ज जो है वो थ्री चार्ज और तीसरा चार्ज जो है वो है आपका minus two charge. Five charge और थ्री चार्ज के बीच का जो डिस्टेंस है वो है आपका टू मीटर, थ्री चार्ज और माइनस टू के बीच का डिस्टेंस जो है वन मीटर। अब हमारे क्वेश्चन ये है, वो पूछ रहा है क्वेश्चन आपसे कि यहाँ पर आपके तीन चार्ज हैं और आपका जो थ्री सी कूलम, थ्री कूलम्स वाला जो चार्ज है, इस पर आपका टोटल फोर्स कितना लग रहा है वो आप डिटरमाइन करके दीजिए। अब हमने तो भाई Coulomb's Law में ये पढ़ा है कि कोई भी दो चार्जेस होते हैं तो उन दोनों के बीच का फोर्सेस निकालना होता है, तो हम बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसा ही करेंगे। हम सबसे पहले फाइव कूलम और थ्री कूलम को ले लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पर एक मैंने फाइव कूलम लिया और यहाँ पर मैंने लिया थ्री कूलम। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो दोनों ही चार्जेस कैसे हैं, प्लस में हैं, मतलब एक दूसरे को क्या करेंगे, ये रिपल करेंगे। तो आप ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पर इन दोनों के बीच में रिपल्सिव फोर्स आ रहा है, रिपल्सिव फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ रहा है। फिर से अगेन हम क्या करेंगे कि फाइव कूलम की वजह से थ्री कूलम के ऊपर, अगेन दोस्तों मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, I repeat कि थ्री कूलम, फिर से आप यह I repeat कि थ्री कूलम के ऊपर कितना फोर्स लग रहा है फाइव कूलम के कारण, तो वो पता करने के लिए हम क्या करेंगे, five coulomb force on five force due to five coulomb on three coulomb is equal to K into five into three, और दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, टू है, तो उसका हम स्क्वायर कर देंगे। On on solving we will find out three into three point seven five of K. K की वैल्यू कितनी होती है दोस्तों, वो होती है ten into ten to the power nine newton metre square per coulomb square, है ना। अब यहाँ पर हमारे पास ये के की वैल्यू हमें पता है, ध्यान में रखेंगे, लेकिन अभी हम नहीं रख रहे हैं, इसको हम कब रखेंगे, बाद में रखेंगे। ये हमने किस क्या पता कर लिया कि थ्री कूलम के ऊपर फाइव कूलम की वजह से कितना फोर्स लग रहा है। अब अगेन अब क्या करते हैं, अब हम मैं नीचे वाला पोर्शन ले लेता हूँ। यहाँ पे पहले क्या लिखा हुआ है, थ्री कूलम, उसके बाद नीचे की तरफ के लिए लिखा हुआ है माइनस टू कूलम्स। तो यहाँ पर क्या है, एक पॉजिटिवली चार्ज है थ्री कूलम और माइनस टू क्या है, नेगेटिवली चार्ज है। तो माइनस टू क्या करेगा, थ्री कूलम को क्या करेगा, अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा, तो अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा यहाँ पर। अब जब अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा तो आपको याद होगा ऊपर तो नीचे की तरफ डाउनवर्ड डायरेक्शन में रिपल्सिव फोर्स लग रहा था और नीचे की तरफ ये माइनस टू कूलम क्या है, ये भी इसकी तरफ क्या कर रहा है, नीचे की तरफ इसको अट्रैक्टिव फोर्स लगाएगा, मीन्स अट्रैक्ट कर रहा है, है ना। अब हमारे पास दिमाग में हल्का सा ये क्वेश्चन भी आता है कि भाई ये फोर्स तो इस तरह से रिपल्सिव फोर्स लगा रहे थे, एक ये फोर्स इस तरफ था, एक फोर्स इस तरफ था। अब थ्री कूलम क्या कर रहा है, यहाँ पे अट्रैक्टिव फोर्स लगा रहा है दोस्तों, यहाँ पे अट्रैक्टिव फोर्स लगा रहा है, है ना। मैं फिर से एक डायग्राम फिर से पूरा बना देता हूँ आपको यहाँ से समझाने के लिए। ये फाइव कूलम हो गया आपका और ये हो गया आपका थ्री कूलम, और अगर आप नीचे की तरफ आएंगे तो ये टू कूलम। अब ये दोनों तो प्लस में थे, तो ये दोनों प्लस में चार्जेस हैं, तो ये दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपल करेंगे, मींस ये दोनों के दोनों फोर्सेस एक दूसरे को रिपल करेंगे। अब ये वाला माइनस टू माइनस में और ये प्लस में, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। तो अट्रैक्ट कर लिया, लेकिन इस पॉइंट के पास जो दो एरोज हैं हमें सिर्फ वही लेने हैं, हमें सिर्फ दोस्तों वही लेने हैं, तो याद रखिएगा। अब मैं कौन से किसकी बात कर रहा था, यहाँ पे थ्री कूलम और टू कूलम की, तो एक चार्ज ये रहा थ्री कूलम, दूसरा चार्ज हमारा रहा माइनस टू कूलम, और दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, वन मीटर। तो आप ये देखिए यहाँ पर मैंने ये सॉल्व किया है कि minus F minus two C coulomb की वजह से थ्री सी कूलम के ऊपर कितना फोर्स लग रहा है, वो क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा, कूलम के का कांस्टेंट मॉड लग जाता है यहाँ पे, टू इंटू थ्री कर दूंगा मैं, टू इंटू थ्री, और डिस्टेंस कितना हो जाएगा, वन का स्क्वायर हो जाएगा। On solving we will find out That the force is acting on the 3 coulomb, coulomb just because of the minus 2 coulomb it will be 6k. Now total force is acting on the 3 coulombs. Again मेरे दोस्तों किसे का अपने डिटरमाइन करा था, यहाँ पर सबसे टॉप पर क्या कर रहा है, 5 कूलम एक्ट कर रहा है, और यहाँ पर कितना कर रहा है, 3 कूलम एक्ट कर रहा है। तो दोनों के दोनों फोर्सेस क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपल करेंगे। यहाँ पर एक दूसरे को रिपल कर रहे हैं और नीचे की तरफ माइनस टू कूलम है, तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। तो यहाँ पर नीचे वाले अट्रैक्ट कर रहे हैं। और मैंने आपसे क्या कहा था कि 3 कूलम पॉइंट के पास जितने भी एरोज होंगे जो जो बिल्कुल एक दूसरे से क्लोज होंगे, सिर्फ हम उन एरोज़ को देखते हैं। अब यहाँ पर दोनों के दोनों कैसे एरोज़ जा रहे हैं, दोनों एक ही डायरेक्शन में जाना है, तो इसलिए हम दोनों के दोनों एरोज़ को क्या करेंगे दोस्तों, ऐड कर देंगे। तो पहले वाले फोर्स में <clears throat> 5 कूलम्स कितना फोर्स लगा रहा था, 3.75 के, ये लिख दिया मैंने। और यहाँ पे माइनस टू कूलम्स की वजह से कितना फोर्स लग रहा था, 6 के, तो यहाँ पर लिख दिया है हमने। इन दोनों को एडअप करेंगे हमारी तो वैल्यू आएगी 9.75 के। अगेन 9.75 के आएगी। के की वैल्यू हमने अभी बात करी थी nine into ten to the power nine होती है, और उसमें जैसे ही हम मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री कूलम के ऊपर थ्री कूलम के ऊपर टोटल वैल्यू जो आएगी eighty seven point seven five into ten to the power nine newton. और फोर्स की यूनिट क्या होती है दोस्तों, न्यूटन रहती है। Now moving on to the next question. दोस्तों Coulomb's Law के ऊपर ही मैं एक और क्वेश्चन लेकर आया हूँ यहाँ पर कि सबसे पहले क्वेश्चन दिया हुआ है find the net force on the 3 coulombs in given diagram. Given diagram में आपको ये पता करना है कि 3 कूलम के ऊपर कितना फोर्स लग रहा है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दो चार्जेस की जगह अगेन कितने चार्जेस हैं यहाँ पे, 3 चार्जेस हैं दोस्त। अब जैसे ही यहाँ पे 3 चार्जेस हैं तो सबसे पहले तो एक इन दो चार्जेस को हम लेंगे, क्योंकि Coulomb's Law तो दो चार्जेस के ऊपर डिपेंड करता है, तो हम सबसे पहले इन दोनों चार्जेस को लेंगे, देन फिर हम किन दोनों चार्जेस लेंगे, एक फिर हम इन दोनों चार्जेस को लेंगे, क्योंकि हमें 3 कूलम के ऊपर फोर्स डिटरमाइन करनी है दोस्त। ठीक है, अब यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ कि ये वाला फोर्स ले रहा हूँ कि ये 3 कूलम ये रहा, 3 कूलम ये रहा आपका। नेक्स्ट फोर्स जो है वो है आपका माइनस टू कूलम। इसका मतलब क्या हुआ है कि दोनों के दोनों फोर्सेस क्या करेंगे, एक को एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। तो ये जो हो जाएगा ये यहाँ पर अट्रैक्ट होंगे दोस्त। तो मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, मुझे तो सिर्फ 3 कूलम पे देखना है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अगेन मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ कि मुझे 3 कूलम के पास जो फोर्स रहेगा वही हम ले कंसिडर करते हैं, दूसरे दूर जो रहता है उसे हम कंसिडर नहीं कहते हैं। तो इस वाले फोर्स को मैं कंसिडर कर रहा हूँ, ये ध्यान में रखिएगा कि ये फोर्स नीचे डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। अब मुझे दोनों फोर्सेस भी चार्जेस पता है, थ्री इंटू टू हो जाएगा। फॉर्मूला क्या होता है, F is equals to K into three into two divide by दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है 2, तो 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 4, एंड देन अगेन टू टू ज़ा फोर, टू टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, एंड इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्त, ये आ जाएगी माइनस टू कूलम फोर्स जो चार्ज एक्ट कर रहा है, फोर्स लगा रहा है 3 कूलम्स के ऊपर, वो कितना लगेगा 1.5 के।
फोर्स उस पर लगेगा। 1.5 के न्यूटन का फोर्स थ्री कूलम के ऊपर अप्लाई होगा। अब सिमिलरली अब मैंने आपसे क्या कहा कि अगेन हम यहाँ पर दो फोर्सेस लेंगे। यहाँ पर थ्री कूलम चार्ज है, दूसरा चार्ज जो है वो है आपका फोर कूलम। अब यहाँ पर माइनस टू और फोर कूलम, फोर कूलम्स के बीच में तो इन दोनों के बीच में Coulomb's Law अप्लाई करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। क्यों फ़ायदा नहीं है? क्योंकि भाई हमें तो थ्री कूलम थ्री कूलम के ऊपर डेटा पता करना है कि कितना फोर्स लग रहा है। तो इसलिए थ्री कूलम के ऊपर सिर्फ दो ही चार्ज एक्ट करेंगे, एक तो माइनस टू कूलम करेगा जो कि इसको अट्रैक्ट करेगा और माइनस ये फोर कूलम जो है वो इसको रिपल करेगा। तो रिपल करेगा तो ये देखिए रिपल जब करेगा तो आप यहाँ ध्यान से अगर आप देखेंगे यहाँ पर, जब आप यहाँ पर ध्यान ध्यान देंगे तो ये वाला फोर्स कहाँ जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है। अगेन अगर आप यहाँ पर थ्री कूलम अगर आप ड्रॉ करेंगे, ये थ्री कूलम हो गया, तो ये तो फोर्स नीचे की तरफ अट्रैक्ट हो रहा था और यहाँ पर ये फोर्स क्या हो रहा था, यहाँ पर रिपल हो रहा था। तो then again अगर आप देखेंगे तो मैं यहाँ पर फिर से वही बात रिपीट करूँगा कि जिस कूल चार्ज के पास नियर बाय के जो एरोज होते हैं वही हम कंसिडर करते हैं। अब नाउ अब हम किसके ऊपर बात कर रहे थे, सबसे पहले तो हम इसके ऊपर बात कर रहे थे कि यहाँ पर हमारा एक्ट कर रहा है थ्री कूलम एंड then यहाँ पर हमारा एक्ट कर रहा है फोर कूलम, दोनों ही पॉजिटिव चार्ज हैं तो दोनों एक दूसरे को रिपल करेंगे। दो चार्जेस हैं मेरे पास, डेफिनेटली मेरे पास दो चार्जेस हैं, लेकिन क्या इन दोनों का डिस्टेंस मेरे पास है? नहीं है। लेकिन अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये टू मीटर दिया हुआ है, ये टू मीटर दिया हुआ है और दोस्तों ये नाइन्टी डिग्री का एंगल है, तो आपको ध्यान होगा जब भी नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है तो हम पाइथागोरस थ्योरम से हाइपो हाइपोटेनस डिटरमाइन कर लेते हैं। तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू रूट टू इसकी वैल्यू आ जाएगी। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगेन यहाँ पर दोनों के बीच का दो चार्जेस हैं मेरे पास, थ्री कूलम से फोर कूलम, मैंने यहाँ पर राइट डाउन कर दिया है और के कांस्टेंट हो गया है। दोनों के बीच की वैल्यू कितनी आएगी पाइथागोरस थ्योरम से, हाइपोटेनस की वैल्यू आएगी टू रूट टू, तो यहाँ पर टू रूट टू का मैंने यहाँ पर स्क्वायर कर दिया। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आप टू रूट टू का स्क्वायर करना ना भूलें। यहाँ पर एक गलती हो गई है इस क्वेश्चन में, यहाँ पर टू रूट टू का स्क्वायर नहीं किया गया है। अब जैसे ही आप टू रूट टू का स्क्वायर करेंगे यहाँ पर तो वैल्यू कितनी हो जाएगी इसकी, इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी फोर इंटू टू। तो यहाँ पर फोर से तो फोर कैंसिल हो जाएगा और टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, ये इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी वन पॉइंट फाइव के आ जाएगी अगेन। तो अगेन यहाँ पर जैसे ही आपकी वैल्यू वन पॉइंट फाइव के आएगी तो यहाँ पे इसका मतलब ये हुआ कि माइनस टू की वजह से कितना फोर्स लग रहा है, वन पॉइंट फाइव के लग रहा है, और यहाँ पर भी दोस्तों कितना लग रहा है, वन पॉइंट फाइव के फोर्स लग रहा है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मैंने टू रूट टू का स्क्वायर नहीं किया है नोट्स में, जिस वजह से इसका आंसर थ्री रूट टू के जो आ रहा है वो गलत आ रहा है। एक्चुअल में आंसर क्या हो जाएगा आपका वन पॉइंट फाइव के रहेगा यहाँ पर। चलिए यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर तो ये ठीक है 1.5 के आंसर आ गया, यहाँ पर एक फोर्स हमने डिटरमाइन कर लिया 1.5 के आ गया। अब यहाँ पर मैंने आपसे कहा था कि ये दोनों फोर्सेस एक दूसरे को रिपल करेंगे और यह दोनों जो हैं चार्जेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। मीन्स यहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं और यहाँ पर रिपल कर रहे हैं। तो आप ये देखिए यहाँ पर जो फोर्सेस हैं हम थ्री कूलम के पास जितने भी जो फोर्सेस एरोज रहते हैं, नियर बाय एरोज जो रहते हैं, उनको हम कंसिडर करते हैं। तो अब यहाँ पर जैसे ही आपने इनको कंसिडर कर लिया है ये एरोज़ को, तो अब आप ये डायग्राम देखिए यहाँ पर। यहाँ पर अगर आप इस डायग्राम को अगर ध्यान से देख रहे होंगे तो इस एरो, ये एरो कहाँ जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, और ये एरो जो है नीचे की तरफ जा रहा था, तो मैंने यहाँ पर नीचे की तरफ डाउनवर्ड डायरेक्शन में कंसिडर किया है नीचे की तरफ, और यहाँ पर थ्री कूलम्स एक्ट कर रहा है आपका। अब यहाँ पर क्या है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मैं यहाँ पर एक रेफरेंस लाइन जनरेट कर रहा हूँ। क्यों जनरेट कर रहा हूँ? ताकि मैं यहाँ पर एक एंगल डिटरमाइन कर सकूँ। ये एक ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। राइट एंगल ट्रायंगल में 90 डिग्री का एंगल होता है जो, तो बाकी के बचे हुए दो एंगल कितने के होते हैं, 45 डिग्री के। तो ये एंगल जो है यहाँ से थ्री कूलम और फोर कूलम, तो थ्री कूलम आपका यहाँ पर है और यहाँ पर फोर कूलम कितना फोर्स लगा रहा है आपका, 1.5 के लगा रहा है, आपको पता है यहाँ पर, है ना, 1.5 के लगा रहा है। और ये लाइन कितने डिग्री पे इंक्लाइंड है, 45 डिग्री पे इंक्लाइंड है। तो ये दोस्तों ये ध्यान में रखिएगा। Now moving on to the forward. अब यहाँ पर दोस्तों हमसे तो क्वेश्चन ये पूछा गया था कि भाई आप हमें ये बताइए कि थ्रू थ्री कूलम के ऊपर नेट फोर्स क्यों कितना लग रहा है, और अभी तक हमने सिर्फ ये डिटरमाइन किया है कि फोर कूलम की वजह से कितना लग रहा है, 1.5 के लग रहा है, और टू कूलम्स पे कितना लग रहा है आपका, 1.5 के कूलम लग रहा है। ठीक है, अब क्या कीजिएगा आप जहाँ पर जब इस क्वेश्चन को देखेंगे अगर आप, तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, इस फोर्स को आपको रिजॉल्व करना पड़ेगा, इस फोर्स को आप फोर्स को आपको रिजॉल्व करना पड़ेगा। जैसे ही आप इस फोर्स को रिजॉल्व रिजॉल्व करते हैं, एक्चुअली में क्या होता है, इंजीनियरिंग ऑफ मैकेनिक्स में किसी भी इंक्लाइंड फोर्स को आप क्या करते हो, रिजॉल्व करते हो। हम इसको सीधा सीधे रिजॉल्व कर लेते हैं। तो किस तरह से रिजॉल्व करते हैं, दो कंपोनेंट में हम इस इंक्लाइंड लाइन को ब्रेक करते हैं। सबसे पहली होती है एक वर्टिकल और एक होती है आपकी हॉरिजॉन्टल। आपकी यहाँ पर जो फोर्स लग रहा था वो लग रहा था आपका 1.5 के, इसकी वैल्यू कितनी आई थी 1.5 के। तो हॉरिजॉन्टल की तरफ यहाँ पर ध्यान देंगे अगर आप, तो यहाँ कितने डिग्री का एंगल है, 45 डिग्री का एंगल है। तो जिस तरफ बेस कंपोनेंट की तरफ जो जो एंगल लिखा होता है उसे हम कंसिडर करते हैं कॉस से, उसे हम क्या कंसिडर करते हैं, कॉस से कंसिडर करते हैं। अब कॉस से कंसिडर कर रहे हैं और विदाउट जिस तरफ यहाँ पर एंगल नहीं है तो इस तरफ एंगल नहीं दिख रहा है हमें, तो यहाँ पर क्या हो गया आपको, इसको हम किस क्या कंसिडर करते हैं, साइन कंसिडर करते हैं। तो साइन 45 हो गया और ये कॉस 45 डिग्री हो गया। और यहाँ पर को एंगल, यहाँ पर आपका फोर्स कितना दिख रहा था 1.5 के, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए 1.5 के इस तरफ और साइन 45 के साथ भी 1.5 के इस तरफ।
1.5 के दोनों तरफ आप इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए दोनों की तरफ। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे फिर से यहाँ पे ये 1.5 के लिखिएगा, 1.5 के, सिमिलरली 3.2 के ना लिख के, 3.2 ना लिख के, वो गलत है, 1.5 के हम लिखेंगे। अब क्या किया, अब आप अगर ध्यान से देखेंगे अब मेरे पास क्या है, इस तरह की कुछ कंडीशन हो गई है। मीन्स वर्टिकल तो रहा नहीं अब भाई, सॉरी, यहाँ पर क्या हो गया है, मतलब कि आपका एक इंक्लाइंड फोर्स को मैंने दो कंपोनेंट में तोड़ लिया है, एक वर्टिकल में और एक हॉरिजॉन्टल में। वो ये वर्टिकल, अब ये फोर्स कहाँ जा रहा था, बाहर की तरफ जा रहा था, तो इसके कंपोनेंट भी कहाँ जाएंगे, बाहर की तरफ। तो ऊपर की तरफ की वैल्यू कितनी आई, 1.5 के साइन 45। सिमिलरली अगर आप यहाँ पर देखेंगे कि अगर ये जो फोर्स है, जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, वो क्या हो जाएगा आपका 1.5 के कॉस 45 डिग्री। और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है मैंने, यहाँ पर मैं अच्छे से लिख देता हूँ इसको ताकि आपकी समझ में आ जाए। यहाँ पर हो जाएगा आपका 1.5 के साइन 45 डिग्री। अगेन एक कंपोनेंट आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा था, तो ये कंपोनेंट आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, जिसकी वैल्यू कितनी थी 1.5 की। ठीक है, तो दोस्तों इसको नोट कर लीजिएगा आप। अगर आप इस चीज़ को आप ध्यान से देखेंगे तो मेरे पास कितने हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, मेरे पास सिर्फ एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है और वो लेफ्ट साइड पे जा रहा है। बाकी के मेरे पास दो वर्टिकल कंपोनेंट है, एक अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है और एक डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। तो दोस्तों मेरे पास सिर्फ एक, एक ही कंपोनेंट था हॉरिजॉन्टल का जो कि लेफ्ट डायरेक्शन में जा रहा था। अब हमारी समझ में नहीं आ रहा कि आखिर हम ये सब क्यों कर रहे हैं। एक्चुअली में आपको एक रिजल्टेंट फोर्स डिटरमाइन करना है जो कि 3 कूलम के ऊपर एक्ट कर रहा है। तो इस 3 कूलम के ऊपर जो रिजल्टेंट फोर्स एक्ट कर रहा है वो हम डिटरमाइन कैसे करेंगे, R into R equal to horizontal of square root of summation of H square plus summation of V square. ये आपका एक फार्मूला होता है। तो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस कितने लग रहे हैं, horizontal forces summation of H equal to zero रखेंगे हम। जितने भी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस हैं उन सभी को हम क्या कर देंगे, एडअप कर देंगे। तो और इन सभी को एडअप कर देंगे तो राइट डायरेक्शन में जितने भी फोर्सेस जा रहे हैं वो पॉजिटिव कहलाएंगे और लेफ्ट साइड में जितने भी फोर्सेस जा रहे हैं वो क्या कहलाएंगे, आपके नेगेटिव कहलाएंगे। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो हमने जो रिजॉल्व किया था तो यहाँ पर एक तरफ एक फोर्स जा रहा था लेफ्ट साइड पे जिसका नाम क्या था 1.5 के कॉस 45 डिग्री, इस तरह से लिखा हुआ था। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर इस ये ना लिखकर इस चीज़ की जगह आप क्या लिखना पड़ेगा आपको यहाँ पर कि हॉरिजॉन्टल फोर्स आई है आपकी 1.5 के कॉस 45 डिग्री। ठीक है, 1.5 के कॉस 45 डिग्री आपकी वैल्यू आई है यहाँ पे।
सो, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो वैल्यू कितनी आई थी? 1.5 के कॉस 45 डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाती है? वन बाय रूट टू। तो दोस्तों आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा। इसको सॉल्व करने के बाद आपकी जो वैल्यू आएगी 1.5 root 1.5 divide by root two. जैसे ही आप इसको 1.5 को डिवाइड बाय रूट टू करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? ये आ जाएगी 1.06 ऑफ के। तो आप दोस्तों याद रखिएगा कि सबसे पहले summation horizontal summation of H की वैल्यू जो आएगी वो आएगी 1.06 of K. Now moving on towards, अब हमारे पास कितने अगली जो चीज़ हमने रिजोल्यूशन के बाद देखी थी उस चीज़ में हमने देखा था कि थ्री कूलम के ऊपर अब दो वर्टिकल फोर्सेस एक्ट कर रहे थे, एक अपवर्ड डायरेक्शन में एंड एक डाउनवर्ड डायरेक्शन में। अब यहाँ पर भी अगेन जो वैल्यू आई थी वो आई थी 1.5 के साइन 45 डिग्री। तो जैसे ही हम इसको then again solve करेंगे तो फिर से हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे 1.06 ऑफ के, क्योंकि साइन 45 डिग्री की one by root two value होती है तो 1.5 को डिवाइड बाय करेंगे आप अगेन रूट टू से, तो आपकी वैल्यू फिर से क्या आएगी 1.6, 1.06 ऑफ के आ जाएगी। अब यहाँ पर फिर से अगेन हम देखते हैं कि यहाँ पर थ्री कूलम के ऊपर कितने फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं। एक तो ऊपर की तरफ एक्ट कर रहा था 1.06 ऑफ के और नीचे की तरफ एक्ट कर रहा था 1.5 ऑफ के। ऊपर की तरफ 1.06 के एक्ट कर रहा है और नीचे डाउनवर्ड डायरेक्शन में 1.5 के एक्ट कर रहा है। दोस्तों अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो मैंने लिखा है summation of V equal to zero. अब जिस तरह से हमने जितने हॉरिजॉन्टल फोर्सेस हैं सभी को हम जोड़ देते हैं, राइट साइड में लेफ्ट राइट साइड में अगर कोई फोर्स एक्ट कर रहा है तो प्लस में, और अगर लेफ्ट साइड में अगर कोई जाता है फोर्स तो माइनस में। यहाँ पर क्या वैल्यू आई थी हमारी याद रहेगा आपको, तो वो रही आई थी 1.06, तो वो लेफ्ट साइड में जा रहा था फोर्स एक्चुअली में, तो हम इसको यहाँ पर नेगेटिव डायरेक्शन में कंसिडर करेंगे। Then उसके बाद यहाँ पर समेशन ऑफ we जैसी हम लगाएंगे, summation of V equal to zero, कितने वर्टिकल फोर्सेस हैं हम सभी को एड अप कर देंगे। तो यहाँ पर एक फोर्स जा रहा है ऊपर की तरफ और एक फोर्स जा रहा है हमारा नीचे की तरफ। नीचे की तरफ जो फोर्स जा रहा था उसकी वैल्यू है 1.5 के, और ऊपर की तरफ जो फोर्स जा रहा है उसकी वैल्यू कितनी है 1.06 ऑफ 1.06 ऑफ के। सो हमने ये देखा ऊपर की तरफ चार्जेस जो भी जाएंगे उसको हम प्लस से डिनोट करते हैं और नीचे की तरफ जितने भी फोर्सेस एक्ट कर रहे होंगे वो हम नेगेटिव से डिनोट करेंगे। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस का 1.5 के एंड प्लस में है 1.06 ऑफ के। तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक नेगेटिव चार्ज जो है 1.5 के है, जो नेगेटिव फोर्स है नीचे की तरफ एक्ट कर रहा है तो माइनस का 1.50 के करके लिखेंगे, एंड दूसरा जो चार्ज है वो 1.06 फोर्स अप्लाई कर रहा है तो 1.06 ऑफ के लिखेंगे। अब यहाँ पर हम क्या कर देते हैं दोस्तों, इसे सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आएगी 0.44 और ये जो वैल्यू आएगी काय में आएगी, नेगेटिव माइनस में आएगी। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका मतलब ये हुआ कि समेशन ऑफ we की वैल्यू हमारे पास आ गई। समेशन ऑफ we की वैल्यू कितनी आई है, zero point double four of K, और हॉरिजॉन्टल की वैल्यू कितनी आई थी आपको याद आए, याद रहेगा 1.06 ऑफ के। ये भी नेगेटिव में आई है वैल्यू और ये भी काय में आई है, नेगेटिव में वैल्यू आई है। अब अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो रिजल्टेंट का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, रिजल्टेंट का फॉर्मूला होता है summation of H square plus summation of V का स्क्वायर।
तो अब यहाँ पर summation of H square plus summation of V का स्क्वायर है, तो रिजल्टेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, square root of summation of H की वैल्यू कितनी है, वो माइनस का 1.06 ऑफ के का whole square plus summation of V की वैल्यू कितनी है आपकी, माइनस का 0.44 का होल स्क्वायर। इसको दोस्तों आप आगे सॉल्व करेंगे तो इसमें सॉल्व करने के बाद आपके रिजल्टेंट की जो वैल्यू आएगी वो रहेगी दोस्तों आपकी 1.14। जैसे ही आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी आपकी 1.14 ऑफ के। देन अगेन जैसे ही आप इसको 1.14 के आई है अगर आपकी वैल्यू, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर आर की वैल्यू आएगी 1.14 ऑफ के, और आपको के की वैल्यू पता है nine into ten to the power nine होती है। इसका और मल्टीप्लाई अगर आप यहाँ पे कर देंगे तो टोटल रिजल्टेंट फोर्स क्या रहेगा आपका 1.14 into nine into ten to the power nine. इसके बाद अगर आप इसको और आगे सॉल्व कर देंगे तो वो आपकी नेट रिजल्टेंट फोर्स आ जाएगी, और जो नेट रिजल्टेंट फोर्स होगी वो न्यूटन्स में रहेगी। तो net resultant force is acting on the three columns, that will be that answer. So ये था दोस्तों आज का वीडियो लेक्चर। अगर आपको कोई डाउट है, if you have any kind of a doubt then you can ask me in the comment box और in the comment sections. If you like my video please like this video, and for more updated videos please subscribe my channel. Thank you for watching this video.